नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी फार आल एगरी कल्चर कम्टेटूग जामें आपका स्वागत है PGT अर्थात एगरी कल्चर जो स्टूडेंट है या अधर जो स्ट्रीम की स्टूडेंट है उनके लिए प्रवक्तापत जो उत्तर प्रदेश में काफी अच्छी और ये 19-2020 से इसका एक तरीके से रेजिटेशन स्टार्ट हो गया है और नॉम्बर जो लास्ट नॉम्बर है वह अर्थात प्रसिचित इसना तक होते हैं उनकी इलिजबिल्टी अलग-अलग होती है तो हम इन सब के बारे में देखेंगे देखिए पदू की संख्या घट बढ़ सकती है और जो सबसे बड़ी बात इसमें है कि जो परिक्षाएं हैं उनका अलग-अलग है और एक तरीके से प्रत्यक वर्ग विशय के साफेच एक ही आवेदन से विकार किया जाएगा अर्थायत प्रिथक आवेदन ये दप एक से अधिक विशय में प्रिथा प्रिथक आवेदन कर सकते हैं तो ये पदों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है ये महत्मूर निर्देश दिये ग होक कह सकते हैं कि उनको वेटेज दिया जाएगा इसमें वेटेज देने की बात की गई है और ये सुल्क हो जाएगा हमारा लाइन लिखित परिक्षा जो है वो दिरात्मक अंकन नहीं है तो जो भी स्टूडेंट है कह सकते हैं कंडिडेट हैं वो ये तरीके से रेजिटेश कि आधार पर कर दिया गया है यह प्रवक्ता का जो बद होता है देखी अनता आलीस सो ग्रीट पे ये डिफ्रेंस है अर्थात PGT में TGT की अपिच्छा जो है वेतनध अधिक होता है तो ये भी अच्छा है अहरता जो हो जाएगी एक तरके सच्छिक योगिता अभी हम इस इसकी भर्ती पक्रिया वह थोड़ा सा चेंज है जो pgt का होता है वह लिखित-परिक्ष्ध के आधार के आधार प्रथय तंगे और सचातकार के आधार पर 10 प्रथय तंगे रथाति इसमें साथ शातकार होगा लेकिन pgt में अब नहीं होगा सामामान निज्गान के आधार पर चार प्रnt अंख व्यक्तिगत परिछल के आधार पर तीन प्रच्छत अंक आभिव्यक्त की योगिता के अधार पर 10 प्रॉसेत अंक जो है निर्धारित किएगये हैं अगर किसी कपांस वी से योगीता है कि अधार पराच प्राश्च Grabh कि मार्प हम से किसी राष्टीख्यल में अगर प्रतिभाग किया तो आसे पराप नद्वाइट फ्रों हो जाएगा तो लिखित परिक्षा 425 अंका साथ्षाटकार 25 संका और 25 अंक जो थाएगा आपकी यह तोटल किसिक पास PhD की डिग्री में इस तरीके से अगर डिग्री है तो 25 अंक वहां वेटेज दिया जाएगा तो यह टोटल 500 अंक का होगा तो जो लिखित परिक्षा होगी वो 425 अंक होगी तो यह एक तरीके से लिखित परिक्षा कहेंगे कि 425 तो यह 125 क्यूशन जैसे हमारा कार हेत मेरेट लिख्ट जो बनेगी वो कहेंगे कि लिखित परिक्षा के आधार पर प्राप्त अंकों तथा दर्थ प्राक्टाओं द्वारा प्राप्त अंकों को जोग के बनेगी चैन हे तुमेड लिस्ट इस तरीके से दोनों तो यह हमारा हो जाएगा अब हम पदों की संख्या अगर देख लेते हैं तो पदों की संख्या इसमें जो है वो अच्छी खासी टीजीटी के पेच्छा कम होती है हिंदी में 363 है इतिहास में 68 है अगर हम यही बात करते हैं संस् क्रिशी में तो 38 अर्थात काफी कम है 38 तो 38 लिकन यह एक तरीके से PGT अर्थात हमारा पोस्ट ग्रेजुएट अर्थात जिनके पास इलिजबिल्टी के अभी देखिए इसमें बात की गई होगी इलिजबिल्टी की देख लेते हैं उर्दू है तो MA होना चाहिए अंग्रेजी है कला है इस तरीके से अगर क्रिशी में हम देखें तो MSC होना चाहिए अर्थात MSC जो क्रिशी होगा उसे एक तरीके से और अगर किसी पास बीएड भी एमेड पीएड पीएड है तो उसे और भी अधिमानी कहेंगे कि अल्डेड उसे वेटेज दिया जा रहा है नंबर दिया जा रहा है तो MSC-AG हमारा प्रवक्ता के लिए MSC-AG अनताली सो ग्रे होता है तो यह तरीके से हमारा हो जाएगा जो भी स्टुडेंट इलिजीमिल है वो एप्लाई करें क्योंकि एक टोटल एक तरीके से अगरिकल्चर के बेस्ट पे होना है केवल अगरिकल्चर की क्यूश्चन पूछे जाने है तो आल्रेडी चैनल पे काफी कुछ अगरिकए